ओम नमो भगवते वासुदेवाय। अभी तक हमने कृष्ण लीला में सुना कि किस प्रकार से कान्हा ने अपनी नन्ही सी उंगली पर गोवर्धन पर्वत को उठाकर सभी ब्रजवासियों की रक्षा करी। उस रात सभी यमुना के किनारे ही सोए। नंद जी मध्य रात्रि के समय यमुना स्नान करने के लिए गए। रात्रि के ग्यारह से साढ़े तीन बजे तक का समय भोजन, स्नान आदि के लिए निषिद्ध माना गया है। आजकल तो लोग रसोई बनाकर फिल्म देखने जाते हैं और रात के बारह बजे खाने बैठते हैं। ये तो अगले जन्म में राक्षस योनि में जाने की तैयारी है। रात्रि के ग्यारह बजे राक्षस तीर्थों में प्रवेश करते हैं, सो स्नान आदि की मनाही की गई है। वरुण लोक से श्री नंद जी को छुड़ाकर लाने की लीला। नंद जी ने सोचा था कि मध्य रात्रि पूरी हो चुकी है और प्रातःकाल हो गया है, सो उन्होंने तो स्नान करने के लिए जल में गोता लगाया। आसुरी समय में स्नान करते हुए देखकर वरुण देव के सेवक नंद जी को पकड़कर वरुण लोक में ले गए। वहां से उन्हें श्री कृष्ण छुड़ा लाए। अब इस कथा का रहस्य भी देखिए। रासलीला के पहले आई है यह वरुण देव पराजय की कथा। वरुण देव जीव के स्वामी हैं और उनके सेवक दूत हैं। षड रस जब तक रसना पर काबू नहीं हो पाएगा तब तक रासलीला में प्रवेश नहीं मिल पाता। विषयी को रास रस नहीं मिलता। नंद है जीव। जीव जब चित्त नदी में स्नान के लिए गोता लगाता है तब वरुण सेवक षडरस उसे सताने को उपस्थित हो जाते हैं। जब तक जीव लौकिक रस के अधीन है तब तक वह अलौकिक रस पा नहीं सकता। वैसे जीव भक्ति रस, प्रेम रस पा नहीं सकता। आनंद किसी वस्तु में नहीं है, मन की एकाग्रता में है। आनंद ईश्वर से तदाकार होने में है। षड रस पर विजय पाने के लिए भक्ति रस की साधना करो। भक्ति करना सरल नहीं है। जिसे भक्ति करनी हो उसे मन और जीभ को वश में करना होगा। जीभ का दास भक्ति कैसे कर पाएगा? महाप्रभु जी ने सुबोधिनी में कहा है, ठाकुर जी की सेवा से अनुराग करो और शरीर भोग के प्रति विराग।
मनुष्य का बहुत सा समय इस जीभ के लालन पालन में बीत जाता है। सुबह क्या खाएंगे, दोपहर में क्या खाना है, रात में क्या खाना है, काल निकट आ रहा है, उसका भी तो विचार करो। अब आती है चीरहरण लीला। गोपियों के दो भेद हैं, नित्य सिद्धा और साधन सिद्धा। साधन सिद्धा गोपी के कई भेद हैं, श्रुति रूपा, ऋषि रूपा, संकीर्ण रूपा, अन्य पूर्वा, अनन्य पूर्वा आदि। श्रुतियां ईश्वर का वर्णन करती करती थक गईं, फिर भी उनका अनुभव नहीं हो पाया। ईश्वर केवल वाणी का विषय नहीं है। जो वेद के अभिमानी देव ब्रह्म संबंध सिद्ध करके ब्रह्म साक्षात्कार के हेतु गोकुल में प्रकट हुए हैं, वही हैं श्रुति रूपा गोपियां। तपस्वी होने पर भी ऋषियों का काम बना रहा और ईश्वर का अनुभव न हो पाया। दर्शन और अनुभव में अंतर है। दर्शन में दृश्य और दृष्टा का भेद है। अनुभव में वे दोनों एक हो जाते हैं। उसमें पूर्णता अद्वैत है। सो बुद्धिगत काम का नाश करके ब्रह्म संबंध सिद्ध करके ब्रह्मात्मक रूप मुक्ति का अनुभव करने के लिए जो ऋषि गोपी बनकर आए थे, उन्हें ऋषि रूपा गोपी कहते हैं। संकीर्ण मंडल में प्रभु के मनोहर रूप को देखकर मन में काम भाव जागृत होने से जिन स्त्रियों ने गोपी का रूप लिया है, वे काम रूपा हैं। उदाहरण सूपनखा। विवाह के बाद संसार सुखों का उपभोग करते हुए अरुचि होने और प्रभु के प्रति प्रेम भाव हो जाने पर जिन पुरुषों या स्त्रियों ने गोपी का रूप लिया, उन्हें अन्य पूर्वा कहा जाता है। तुलसीदास के वैराग्य की कथा बड़ी प्रसिद्ध है। वस्तुगत आसक्ति को प्रभुगत आसक्ति का रूप दिया जाए तो वस्तु की आसक्ति छूट जाती है। अनेक वस्तुओं के प्रति आसक्ति का होना व्यवहारिक दृष्टि से अशक्य है। तुलसीदास जी केवल पत्नी की ओर ही आसक्त थे। संसार की अन्य सभी नारियां उनके लिए माता के समान थीं। पत्नी रत्नावली की एक ही चेतावनी ने उनकी आसक्ति को प्रभु भक्ति में बदल दिया। कामासक्ति ईश्वरासक्ति में परिवर्तित हो गई। बहुतों को तो रोज थप्पड़ पड़ते हैं, फिर भी सुधर नहीं पाते हैं। अनन्य पूर्वा जन्म सिद्ध पूर्ण वैरागी, जैसे सुखदेव जी, मीरा जी आदि। एक बार ब्रज की कुमारिकाएं यमुना किनारे नग्नावस्था में स्नान कर रही थीं, तो उनके वस्त्र उठाकर श्री कृष्ण कदम के वृक्ष पर चढ़ गए और कुमारिकाओं से कहने लगे, जिसे वस्त्र लेने हैं वो यहाँ आकर ले जा सकती हैं। कृष्ण ने कहा, नग्नावस्था में स्नान करके तुमने जल देव का अपराध किया, सो दोनों हाथ जोड़कर वंदन करके वस्त्र ले जाओ।
उन कुमारिकाओं ने वैसा ही किया तो उनके वस्त्र कृष्ण ने लौटा दिए। इस चीरहरण लीला में भी एक रहस्य है। कुमारिकाओं के मन में ऐसी भावना थी कि वे नारी हैं। ऐसा भाव अहंकार का द्योतक है। उनका वह अहम भाव दूर करने के लिए ही श्री कृष्ण जी ने वैसा व्यवहार किया। इस लीला में अहंकार का पर्दा हटाकर प्रभु को सर्वस्व अर्पण करने का उद्देश्य है। भगवान कहते हैं, तुम अपनापन स्वत्व भुलाकर मेरे पास आओ। संसार शून्य और सांसारिक संस्कार शून्य होकर, निराव्रत होकर मेरे पास आओ। द्वैत का आवरण दूर करोगे तभी भगवान मिलेंगे। शरीर को वस्त्र छिपाता है और आत्मा को वासना। भगवान तुम्हारे पास ही हैं, किंतु तुम देख नहीं पाते हो। वासना का पर्दा हटते ही भगवान दिखाई देंगे। आत्मा और परमात्मा के बीच वासना का पर्दा है, सो भगवान का अनुभव नहीं हो पाता है। आत्मा अंदर है और ऊपर है अज्ञान और वासना का पर्दा। अज्ञान और वासना के उस आवरण को चीरकर भगवान से मिलने जाना है। सिद्ध सदगुरु की या परमात्मा की कृपा से बुद्धिगत वासना दूर होती है। बुद्धि में रहा हुआ काम कृष्ण मिलन में बाधक है। अज्ञान वासना वृत्तियों के आवरण का नष्ट होना ही चीरहरण लीला है और आवरण नाश के पश्चात जीव के आत्मा का प्रभु से मिलन है रास लीला। इसी कारण से रासलीला चीरहरण लीला के बाद आती है। काम वासना के नष्ट होने पर ईश्वर के साथ अद्वैत हो जाता है। भगवान कभी लौकिक वस्त्रों की चोरी नहीं करते हैं। वे तो बुद्धिगत अज्ञान काम वासना की चोरी करते हैं। कन्हैया क्या गोपियों को नग्नावस्था में देखना चाहता था? सोचो तो, श्री कृष्ण तो सर्वव्यापी हैं, सो जल में भी हैं। वो तो गोपियों से मिले हुए ही थे, किंतु गोपियां अज्ञान और वासना से आवृत होने के कारण श्री कृष्ण का अनुभव नहीं कर पाती थी। सो उस बुद्धिगत अज्ञान और वासना रूपी वस्त्रों को भगवान उठा ले गए। वैसा प्रभु तब करते हैं जबकि जीव उनका हो जाता है। भगवान कहते हैं, जिसने अपनी बुद्धि मुझ में स्थापित की है उनके भोग संकल्प सांसारिक विषय भोग के लिए नहीं होते। वे संकल्प मोक्षदायी होते हैं। भुने हुए धान्य का बीज तत्व नष्ट हो जाता है और कभी अंकुरित नहीं हो पाता। अर्थात जिस धान को हम लोग भून लेते हैं, फिर वो चाहे जितना मिट्टी में डालो उसमें कभी भी अंकुर नहीं आता है। इसी प्रकार जिसकी बुद्धि में काम वासना का अंकुर उड़ गया है, वहाँ वह फिर से अंकुरित नहीं हो पाएगा। प्रभु ने गोपियों से कहा, हे व्रज कुमारिकाओं, मैं जानता हूँ कि तुम्हारी काम वासना नष्ट हो जाने के कारण तुम्हारे हृदय शुद्ध हो गए हैं। फिर तुम्हें मेरा ध्यान अब भी धरते रहना है। ऐसा करने से तुम्हारे मन में समाया हुआ सूक्ष्म मल नष्ट होगा और मुझसे मिलन होगा। शरद ऋतु की रात्रियों में मेरे साथ तुम रमण कर पाओगी। शरद ऋतु की रात्रि निर्मल होती है, तुम भी हर तरह से शुद्ध, निर्मल, शुभ्र हो पाओगे तो ईश्वर के साथ क्रीड़ा कर पाओगे। जीव ईश्वर से मिल सकेगा, तभी रासलीला होगी। जीव ईश्वर के मिलन के लिए पहले तो पूतना वासना का नाश किया जाए। अविद्या नष्ट होने से जीवन की गाड़ी राह पर आने लगती है और शकटासुर का नाश होता है। जीवन सही रास्ते पर चलने लगा तो तृणावर्त रजोगुण नष्ट हो गया और सत्वगुण बढ़ने लगा। रजोगुण मिट चुका तो कन्हैया ने माखन मन की चोरी की और जीवन सात्विक बना। जीवन सात्विक होने पर आसक्ति की मटकी फूट जाती है। दही की मटकी, संसारासक्ति की मटकी कन्हैया ने फोड़ दी। संसार की आसक्ति नष्ट हुई तो प्रभु जीव के पाश में बंध गए। यही है दामोदर लीला। प्रभु बंध चुके तो दंभ, बकासुर और पाप ताप अघासुर का वध हुआ। सांसारिक ताप नष्ट हुआ तो दावाग्नि नष्ट हुई, शांत हो गई। अतः इंद्रियां शुद्ध हुई, अंतःकरण की वासना का क्षय हुआ। यही है नाग दमन लीला और प्रलंबासुर वध की कथा। जीव ईश्वर से मिलने योग्य हो पाया तो कृष्ण की मधुर मुरली की मधुरिमा तान सुन सका। वेणु गीत गाया गया, अर्थात नाद ब्रह्म की उपासना हुई। फिर आई गोवर्धन लीला, गो इंद्रियों का संवर्धन हुआ, पुष्टि हुई जो भक्ति रस उत्पन्न हुआ। इंद्रियों की पुष्टि होने पर षडरस और वरुण देव का पराभव हुआ। षडरस का पराभव होने से जीव शुद्ध होने को आया तो चीरहरण लीला आई। अज्ञान और वासना के आच्छादन भगवान ने मिटा दिए। चीरहरण लीला ब्रह्मावरण उपाधि नष्ट हुई तो रासलीला हुई। जीव और ब्रह्म का तादात्म्य हुआ। जिस प्रकार वस्त्र देह को ढकता है, उसी प्रकार वासना और अज्ञान आत्मा को ढक देते हैं और परमात्मा को दूर रखते हैं। जब तक अज्ञान और वासना का आच्छादन दूर नहीं हो पाता, तब तक शिव से मिलन नहीं हो पाता। वस्त्र हरण लीला बुद्धिगत वासना, बुद्धिगत अज्ञान को उड़ा ले जाने की लीला है। वासना और अज्ञान रूपी वस्त्र प्रभु मिलन में बाधक हैं। इंद्रियों के काम को हटाना सरल है, किंतु बुद्धिगत काम को निकाल बाहर करना बड़ा कठिन है। अर्थात हम शरीर से तो काम को हटा सकते हैं, किंतु बुद्धि से काम को नहीं हटा पाते। बुद्धि से काम को निकालना बड़ा कठिन है। प्राण और प्रकृति एक साथ जाते हैं। इस प्रकृति पर विजय पाना टेढ़ी खीर है। योगियों का शारीरिक काम तो भाग जाता है, किंतु बौद्धिक काम कई बार ज्यों का त्यों बना रहता है। वृद्धावस्था में इंद्रियां शिथिल हो जाने पर शारीरिक काम तो चला जाता है, किंतु बौद्धिक काम बना रहता है। ऋषि भी काम के आगे हार मान गए थे, सो उन्होंने काम भावना को श्री कृष्ण के अर्पण करके निष्काम होने का विचार किया और गोपी बनकर गोकुल में आ पहुंचे। यही है चीरहरण लीला। अगले अंक में जानेंगे रासलीला के विषय में। महाप्रभु जी ने दशम स्कंद को गोवर्धन नाथ का हृदय कहा है और रासलीला को प्राण। आप बने रहिए sarojendra sanatani के साथ और करते रहिए परम पूज्य डोंगरे जी महाराज के अमृत वाक्यों का और व्याख्यानों का श्रवण। यदि आपको ये विषय सामग्री अच्छी लग रही हो तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करके सनातन धर्म के प्रचार प्रसार में सहयोग करें। जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे।